यह वाली जो वीडियो देखिया आपने मेठी डांस की पहली वीडियो थी अब बहुत प्रैक्टिस के बाद जो कि मैंने अपने को अपग्रेड गया यह वाली वीडियो देखते है तो यह वीडियो देखिया आपने तो अपग्रेड करने के बाद यह चेंजेस आते हैं अब नोकिय जब इत्ती बड़ी कंपनी थी इतना बड़ा उसने पुरा प्लाटफॉर्म लगाया सब के पस नोकिया के फोन थे फिर उन्हें अपने को अपग्रेड क्यों नहीं किया और आखिर क्या रीजन था नोकिया के इस फेलियर के पीछे इस वीडियो में सभी कुछ गई एक टाइम पर नोकिया के बहुत सारे फोन से हर इंसान के हाथ में अल्मूस्ट नोकिया का फोन दिखाई देता ही था तो नोकिया की जो स्कार्टिंग थी वह हुई सन् 1-800 पैसेट में और वह भी फिनलेंड से आप लोग जानते हैं कि जो नोकिया है वो फिनलेंड की क से इनने कंपनी ने मोबाइल फोन बनाना स्कार्ट गया और रेपिड़ल इतनी तेज मोबाइल फोन बना दिये कि 1998 तक टॉप पर एक कंपनी पहुंच गी और 2007 में इस मोबाइल का जो मार्केट कैप है वो 50% से भी ज्यादा था लेकिन 2007 में जैसी आइफोन आया कुछ चीज जैसे काम कर रही थी दीर दीनोकिया ने बात में जो चूस किया था वह विंडोष को चूस किया वह भी Microsoft के साथ जब उसने पार्टमरिस हिए और यहीं से नोकिया का गिरना स्टार्ट हुआ सं 2010 में क्योंकि नोकिया के जो भी Softair थे जितने भी फोन थे जितने उसके फोन थे उन सभी में Symbian नाम का एक operating system था जो कि Nokia अपने सभी device में use करता था और यही उसकी एक बहुत बड़ी issue था क्योंकि Nokia ने अपने software को update नहीं करा जबकि अपने काम कर रहा था hardware पे इसकी बाद जैसे ही Nokia ने सन 2014 में अपने mobile phones को Microsoft को बेचा वो भी 7.2 billion dollar में और वहां से उसकी कहानी बिल्कुल खराब होगी और अब Nokia फिर से grow करने लग गया है कुछी टाइम से अभी 2016 के बाद हमने बहुत सारे phone Nokia के देखने स्टार्ट करें और Nokia फिर से grow कर रहा है और Nokia ने अभी still अपने Android phone पे भी काम करना सुरू कर दिया है और software पे भी काम कर रहा है इसके सांथ cost cutting करके Nokia बहुत अच्छे-च्छे phone बीच में लेके आया बट अभी भी Nokia के phone में battery का बहुत सारा issue है तो I hope वो product management पे काम करेंगी उनकी team Nokia की ये case study की वीडियो आपको किस तरीके की लगी प्लीज comment box में pin करके जरूर बताएं और अगर आप चाहते हैं कि किसी new case study पे किसी business case study पे हम नई वीडियो बनाएं तो please comment box में comment करें किस तरह की आपको ये YouTube वीडियो लगी तो अगर आपको कुछ भी values यूटूब चैनल से मिली हो या इस वीडियो से मिली हो